Kota Factory का सीजन वन मैंने Season 2 रिलीज होने के एक दिन पहले देखा, जो भी कहूंगा सच कहूंगा। और सीजन वन देखने के बाद I was like, यार दो साल पहले आया था Kota Factory, मैंने ये तब क्यों नहीं देखा? क्या कर रहा था मैं? खुद से प्यार? एनीवेज वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। मानना पड़ेगा TVF वालों को, जो भी बनाते हैं दिल से बनाते हैं। इनकी कोई भी सीरीज उठा के देख लो, आप अपने आप को उनके सीरीज का कोई ना कोई एक कैरेक्टर मान के ही चलोगे। और ये सीरीज तो है ही ऐसे टॉपिक पर जिससे हर कोई जुड़ सके। एजुकेशन सिस्टम, जहां पढ़ाई है, दोस्ती है, प्यार है, मिलना है, बिछड़ना है, घर से दूर जाना भी है। और आपको बता दूं कि हर साल Kota में एजुकेशन लेने के लिए बाहर से डेढ़ लाख स्टूडेंट्स जाते हैं, जिससे सिर्फ अकेले IIT JEE प्रिपरेशन क्लासेस से चालीस हजार मिलियन की इनकम जनरेट होती है। वो और यहाँ भी इस सीजन में एजुकेशन के बढ़ते बिजनेस और कंपटीशन के बारे में खुलकर बताया गया है। तो हमेशा की तरह TVF ने Kota Factory Season 2 में भी पांच एपिसोड रिलीज किए हैं और पिछले सीजन की तरह इस बार भी इसका colour scheme black and white है। वैसे अगर आपने लास्ट सीजन के लास्ट एपिसोड का लास्ट सीन देखा हो तो कुछ सेकंड्स के लिए वो कलरफुल दिखाया गया था। और इस सीजन में आपके दिमाग में अगर ये सवाल अब तक चल रहा है कि Kota Factory का colour scheme black and white क्यों है, तो इस सीजन के फर्स्ट एपिसोड में आपको इसका आंसर बड़े ही क्लेवर तरीके से मिल जाएगा। और यकीन मानिए, ये Black and White सीरीज आपकी जिंदगी को कलरफुल जरूर बना देगी। सीजन की शुरुआत होते ही दो मिनट का रिकैप दिखाया जाता है जिसे आप स्किप कर सकते हो, पर मैंने वो स्किप नहीं किया क्योंकि जो भी Kota Factory का Season 2 देखेगा उसे सीजन वन का रिकैप जरूर देखना ही चाहिए। पिछले सीजन की तरह इस सीजन में भी कहानी Vaibhav के आसपास घूमती रहती है, जिसका सपना था कि वो माहेश्वरी क्लासेस में जाए, पर अनफॉर्चुनेटली उसका एडमिशन प्रोडिजी में हो जाता है। पर लास्ट में माहेश्वरी जाने का उसका सपना साकार भी हो जाता है। अब इस सीजन में Vaibhav माहेश्वरी क्लासेस में है, पर क्या माहेश्वरी क्लासेस ज्वाइन करने के बाद भी वो खुश है? देखिए, ये हर student के लाइफ में होता है। School चेंज होना, ट्यूशन क्लासेस चेंज होना, टीचर्स चेंज होना, टेस्ट का प्रेशर, उसमें मार्क्स कम आने का प्रेशर, दोस्त अलग से मजाक उड़ाएंगे उसका प्रेशर, पढ़ाई में परफॉर्मेंस प्रेशर, Teacher के डांट का प्रेशर। और हर Teacher का अपना एक अलग प्रोसेस होता है सिखाने और समझाने का। मतलब अगर एक जगह से दूसरी जगह जाओगे तो लर्निंग पैटर्न टोटली चेंज हो जाता है। तो यहाँ भी स्टूडेंट्स के ऐसे ही कुछ रियल लाइफ एस्पेक्ट्स पर काम किया गया है और बहुत ही खूबसूरती के साथ आपके सामने पेश किया गया है। बात करूं कास्टिंग की, तो जहां बात TVF की आती है तो कास्टिंग के बारे में सोचने या समझने की जरूरत ही नहीं रहती। हर एक कैरेक्टर आपको अपना सा लगता है, ऐसा लगता है मानो वो कैरेक्टर आप खुद ही हो और बाकी आपके दोस्त। उसमें दिखाया गया School आपका ही है, School के बाहर आप ही जा रहे हो समोसा कचौरी खाने और आपको भी आपके School क्रश की याद जरूर आएगी। मेरे कहने का मतलब है कि हर कैरेक्टर ने एकदम रॉ एक्टिंग की है, कुछ भी नकली या बनावटी नहीं लग रहा था। हाँ, दो चार एक्टर्स का कैमियो है और एक सरप्राइजिंग कैमियो है इस सीरीज में जिसको देखकर दिल खुश हो गया। आपको बता दूं कि आप इस सीजन को फैमिली के साथ देखते वक्त ऑकवर्ड फील कर सकते हो क्योंकि कुछ कन्वर्सेशन इसमें एडल्टरी है, बट साथ ही वो कन्वर्सेशन आपके सामने थोड़ा कॉमिक वे में और sex education point of view में रखे जाते हैं, तो I think ज्यादा दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बाकी ये स्टोरी टीनेजर्स की है तो हल्की फुल्की गालियां भी आपको इसमें सुनाई देगी। इसके फोर्थ एपिसोड में आपको माँ के इंपॉर्टेंस के बारे में भी समझाया जाएगा और वो समझाते वक्त बैकग्राउंड में जो गाना चलता है, वाह यार मेस्मराइजिंग। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो Kota Factory is a must watch series और बहुत दिनों बाद मैं दूंगा इस सीरीज को 5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। ये एक ऐसी सीरीज है जिसमें आप इमोशनली खो जाओगे, अपने आप को अटैच कर लोगे और किसी भी तरह से कोई कमी नहीं निकाल पाओगे। जाइए और जरूर देखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।